Welcome to Online Guruji classes. This is part 1 of our lecture series on number system. जो लोग ये लेक्चर पहली बार देख रहे हैं उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस चैनल पे अभी तक हम लोगों ने time and work, percentage, profit loss and discount, algebra, geometry, trigonometry, हम लोग ये सारे टॉपिक कवर कर चुके हैं। ठीक है, तो आप लोग number system को सीखने के साथ-साथ जो पुराने लेक्चर जो हम डिस्कस कर चुके हैं आप लोग उन्हें भी देख सकते हैं। ठीक है, साथ ही साथ जो लोग मेरे फेसबुक के ग्रुप ऑनलाइन गुरुजी पे ज्वाइन नहीं हुए हैं या जिन्होंने मेरे यूट्यूब के चैनल ऑनलाइन गुरुजी को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, उन लोगों से रिक्वेस्ट है आप या तो मेरे फेसबुक के ग्रुप ऑनलाइन गुरुजी को ज्वाइन कर लीजिए या चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि चैनल पे जैसे जैसे आप अपडेट्स होते रहें आप लोगों को भी अपडेट्स आते रहें। ठीक है, बेटर ये होगा कि फेसबुक से तो ऑलमोस्ट हर कोई कनेक्टेड है, तो आप फेसबुक पे ऑनलाइन गुरुजी टाइप करके मेरे ग्रुप पे मुझे ज्वाइन कर लीजिए। ओके, अच्छा, number system के पार्ट वन पे आज हम देखेंगे concept of unit digit and tenth digit concept. ठीक है, यूनिट डिजिट के कंसेप्ट तो सिंपल होते हैं, टेंथ डिजिट के कंसेप्ट थोड़े से ट्रिकी होते हैं, बट हम दोनों कंसेप्ट आज कोशिश करेंगे सीखने की। देखो, यूनिट डिजिट से कंसेप्ट क्या है। सपोज मैं एक नंबर लिखता हूँ, से I will write any number two three four five, मैंने एक नंबर लिखा, तो ये नंबर क्या है मेरा, ये नंबर होता है मेरा यूनिट डिजिट, इसे बोलते हैं। ठीक है, और ये क्या होगा, ये होगा मेरा टेंथ डिजिट। तो देखो पेपर में जनरली क्वेश्चन कैसे आते हैं सीजीएल पे, ऐसे क्वेश्चन आ जाएंगे टू थ्री फोर एट की पावर सिक्सटी फोर, इसका मुझे क्या बता दो, इसका मुझे यूनिट डिजिट बता दो। ठीक है, इस टाइप से आएगा। इसी क्वेश्चन को वो ये ऐसे भी पूछ सकता है कि इसी क्वेश्चन का मुझे क्या बता दो, टेंथ डिजिट बता दो।
ठीक है, दोनों तरीके से पूछ सकते हैं। जनरली वो आपसे यूनिट डिजिट ही पूछ रहा है, बट क्या पता कभी मूड आ जाए कि टेंथ डिजिट भी पूछ लिया जाए। ठीक है, तो हम यूनिट डिजिट और टेंथ डिजिट दोनों का कंसेप्ट यहाँ पर सीखेंगे। पहले हम क्या देखते हैं, पहले हम यूनिट डिजिट का कंसेप्ट देखते हैं। अच्छा, यहाँ पर देखो, अगर क्वेश्चन ऐसा हो, फाइंड द, जरा एक क्वेश्चन देखो, मैं आपको बोलूँ twenty eight into twenty five कितना होता है। ठीक है, तो आप लोग फटाफट मल्टीप्लाई करके मुझे बता सकते हो। Twenty eight into twenty five, eight five जो फोर्टी, फाइव टू जो टेन, फोर्टीन, एट टू जो सिक्सटीन, टू टू जो फोर और एक जो कैरी था वो फाइव। आप बोल सकते हैं ये कितना आएगा, ये सेवन हंड्रेड आएगा। क्लियर? अगर मैं इसी क्वेश्चन में आपसे पूछता कि मुझे खाली यूनिट डिजिट बता दो, तो आपको अगर खाली यूनिट डिजिट बताना होता तो आप क्या करते? अगर खाली यूनिट डिजिट का क्वेश्चन है तो आपको टेन डिजिट से कोई मतलब नहीं होना चाहिए। ठीक है, चाहे क्वेश्चन जितना भी लंबा हो, जो भी क्वेश्चन में लिखा हो, अगर वो यूनिट डिजिट का क्वेश्चन है तो आपको उसके टेंथ डिजिट से कोई मतलब नहीं है। तो यूनिट डिजिट के लिए आपके पास खाली दो नंबर रह गए, एट और फाइव, मल्टीप्लिकेशन क्या आएगा, फोर्टी आएगा। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन यूनिट डिजिट का था तो यूनिट डिजिट इस केस में भी जीरो ही आया और इस केस में भी जीरो ही आया। ठीक है, इसका मतलब क्वेश्चन में चाहे जितने भी मल्टीप्लिकेशन होते जाए, अगर आपको यूनिट डिजिट का क्वेश्चन है तो आपने सबसे पहले तो टेंथ डिजिट को पूरा ही एलिमिनेट कर देना है। जैसे मान लो अगर यही क्वेश्चन को और टिपिकल बनाऊं, मैं बोलता two eight six into two seven three into six five one into nine four two, मान लो अगर ऐसा क्वेश्चन आता है। अच्छा देखो, अब या तो अगर आप लोग मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं तो क्या होगा आपका, कम से कम भी I guess इतने बड़ा मल्टीप्लिकेशन तो पाँच मिनट तो वेस्ट होता ही है। ठीक है, क्यों? क्योंकि उसने यूनिट डिजिट पूछा है तो मुझे टेंथ प्लेस से कोई मतलब नहीं होना चाहिए। देखो टू और एट काट दो, टू और सेवन काट दो, सिक्स और फाइव काट दो, नाइन और फोर काट दो, मतलब मुझे मतलब है किससे, सिक्स से, थ्री से, वन से और टू से। ठीक है, तो अब देखो सिक्स इंटू थ्री एटीन, Eighteen into one eighteen, eighteen into two कितना हुआ, eighteen into two is thirty six. तो यूनिट डिजिट क्या आएगा, सिक्स आएगा। क्लियर? अगर इसी क्वेश्चन में कॉम्प्लिकेशन हो जाता, मान लो ऐसा ऐसे मैं लिख सकता था सिक्स इंटू थ्री एटीन, आप इसे इंटू वन इंटू टू ऐसे लिख सकते थे। ठीक है, आपको अब दोबारा से पता है कि यूनिट डिजिट से तो यूनिट डिजिट का क्वेश्चन है, टेन डिजिट का मतलब नहीं, तो जहां टेन डिजिट आया वहीं एलिमिनेट कर दो। क्वेश्चन खाली रह गया क्या है, eight into one into two, answer क्या आया, सिक्सटीन आया अभी भी। तो यूनिट डिजिट में तो कोई चेंज नहीं आया, अभी भी सिक्स ही रहा, यहाँ भी सिक्स ही रहा। इसका मतलब यूनिट डिजिट का अगर क्वेश्चन है तो आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने सबसे पहले उसके टेंथ डिजिट को एलिमिनेट करके क्वेश्चन को रिड्यूस फॉर्म पे लिख लेना है। मैंने क्वेश्चन को रिड्यूस फॉर्म में लिख लिया, six into three into one into two, अब सिक्स थ्री जा एटीन आया। दोबारा मुझे पता है वन तो टेंथ प्लेस में चला गया, मुझे वन की तो जरूरत ही नहीं, आपने उसे क्या ले लिया, खाली एट ले लिया। तो ये क्या हो गया, eight into one into two, sixteen will be my answer. Clear? Clear? I guess आप लोगों को क्लियर हो गया होगा ये वाला कंसेप्ट। ठीक है, इस पे और हम क्वेश्चन करेंगे, पीछे एक दो क्वेश्चन मैंने रखे हुए हैं ताकि आप लोगों की कंसेप्चुअल क्लैरिटी और बढ़ जाए। ठीक है, अच्छा इसी को दूसरे वो इस फॉर्म में पूछता है कि वो पावर के फॉर्म में दे देता है, जैसे से हम्म, वो क्वेश्चन ऐसे पूछता है जैसे सिक्स एट थ्री की पावर नाइन्टी फाइव, उसने बोल दिया सिक्स हंड्रेड एट्टी थ्री की पावर नाइन्टी फाइव। इसका मुझे क्या बता दो, यूनिट डिजिट बता दो। इसका क्या बता दो मुझे, यूनिट डिजिट बता दो। अब देखो क्वेश्चन यूनिट डिजिट का है तो सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने सिक्स और एट दोनों को एलिमिनेट कर देना है। तो आपका क्वेश्चन खाली किस पर रिड्यूस हो जाएगा, आपका क्वेश्चन रिड्यूस हो जाएगा थ्री की पावर नाइन्टी फाइव में। क्लियर? किस पर रिड्यूस हो जाएगा, थ्री की पावर नाइन्टी फाइव। ओके, अब देखो अब पावर के साथ क्या करना होता है, देखो साइक्लिसिटी का कंसेप्ट है, ठीक है, वो कंसेप्ट मैं डिस्कस करूं कि ना करूं, ठीक है, एक सेकेंड होल्ड करना। देखो साइक्लिसिटी की अगर मैं बात करता हूं जरा थोड़ा सा, से टू की पावर काउंट करना शुरू करता हूं। टू की पावर वन इज टू, टू की पावर टू इज फोर, टू की पावर थ्री इज एट।
एट, टू की पावर फोर सिक्सटीन, टू की पावर फाइव थर्टी टू, टू की पावर सिक्स सिक्सटी फोर, टू की पावर सेवन वन ट्वेंटी एट, टू की पावर एट टू फिफ्टी सिक्स, टू की पावर नाइन फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, ठीक है, टू की पावर टेन, वैसे आपको इतना पता भी होना चाहिए टू की पावर टेन तक वन जीरो टू फोर, ठीक है, वन जीरो टू फोर, क्लियर। अच्छा, अगर आप यहां पर देखो ये टू दोबारा से यहां पर रिपीट हुआ टू की पावर फाइव में, फिर ये टू की पावर फाइव के बाद दोबारा से रिपीट हुआ टू की पावर नाइन में, क्लियर, ये फिर आगे जाके रिपीट होगा, ठीक है। वैसे ही अगर आप थ्री की पावर चेक करोगे तो थ्री की पावर के साथ भी सेम केस होगा, थ्री की पावर वन इज थ्री, तो थ्री की पावर फाइव इज, uh, थ्री फोर्टी थ्री, कितना होता है, नहीं टू फोर्टी थ्री होता है, ठीक है, एटी वन इंटू थ्री, क्लियर। तो अगर साइक्लिसिटी की बात करूं तो वैसे तो हर नंबर की अपनी साइक्लिसिटी होती है, ठीक है, बट आप लोग एक चीज याद रख लेना, हर नंबर की अपनी साइक्लिसिटी है आपको, बट एक यूनिवर्सल साइक्लिसिटी भी है, ठीक है। ठीक है, यूनिवर्सल साइक्लिसिटी किसी भी नंबर का होता है फोर, कोई भी नंबर हो उसके यूनिट डिजिट के लिए, कोई भी नंबर हो उसके यूनिट डिजिट के लिए यूनिवर्सल जो साइक्लिसिटी है दैट इज फोर। इसका मतलब वो नंबर फोर पावर के बाद, जैसे वन था, वन पे प्लस फोर करो फाइव, प्लस फोर करो नाइन, उसके बाद अपने यूनिट प्लेस को तो रिपीट करेगा ही करेगा हर नंबर, ठीक है। अच्छा, अगर हमें यूनिवर्सल साइक्लिसिटी का कंसेप्ट अगर आपको फोर से पता है तो आपको फिर हर इंडिविजुअल नंबर की साइक्लिसिटी याद रखने की जरूरत नहीं है। आप लोगों ने किसी की साइक्लिसिटी याद रख नहीं रखनी, आप लोगों ने बस यही याद रखना है कि हर नंबर की साइक्लिसिटी क्या है, फोर तो है ही है। जैसे सिक्स तो हर बार ही सिक्स रहता है, फाइव हर टू के बाद चेंज हो जाता है, ठीक है, ऐसे आपको याद रखने पड़ेंगे, बट आपको याद रखने की कुछ जरूरत नहीं है। बट आप बस आप इतना याद रखो कि हर नंबर की यूनिवर्सल साइक्लिसिटी क्या है, फॉर यूनिट प्लेस फोर है। क्लियर।
ठीक है, अगर आप लोगों को इतनी बात क्लियर है तो इस क्वेश्चन में आ जाओ अब, जो हम डिस्कस कर रहे थे। मैंने बोला थ्री की पावर 95 है, क्लियर। अब आप लोगों ने क्या करना है, जो ये पावर है, क्योंकि मुझे पता है साइक्लिसिटी फोर है, तो अब आप 95 को फोर से डिवाइड कर दो, तो क्या आएगा, फोर वन जा, फोर टू जा एट वन फाइव, फोर थ्री जा माइनस ट्वेल्व, तो आपके पास क्या आ जाएगा, थ्री क्या आ जाएगा आपके पास, थ्री आ जाएगा आपके पास रिमाइंडर। क्लियर, थ्री क्या आ जाएगा आपके पास, रिमाइंडर। क्लियर। तो अब इस क्वेश्चन को रिड्यूस फॉर्म में आप क्या लिखोगे, इसी क्वेश्चन को थ्री की पावर 95 को इसका रिड्यूस फॉर्म, इसका जो यूनिट डिजिट होगा वो किसका यूनिट डिजिट होगा, थ्री की पावर उसका रिमाइंडर थ्री, मतलब थ्री की पावर थ्री का जो यूनिट डिजिट होगा that unit digit will be same जो थ्री की पावर 95 का होगा। क्यों? क्योंकि जो फोर के बाद जो साइक्लिसिटी आती है, मैंने वो सारे फोर वाले फैक्टर को क्या करा, हटा दिया। ठीक है, तो थ्री की पावर थ्री कितना होता है, थ्री की power three is your twenty seven. तो यूनिट डिजिट क्या आया आपका, यूनिट डिजिट क्या आया आपका, सेवन। तो इसका मतलब सिक्स एट थ्री की पावर 95 का अगर कोई आपसे पूछे कि यूनिट डिजिट क्या होगा, आप लोग क्या कहेंगे, इसका यूनिट डिजिट क्या होगा, सेवन, थ्री नहीं सेवन। ठीक है, ठीक है, क्लियर हो गया होगा। क्या करना है आप लोगों ने, सबसे पहले तो खाली यूनिट डिजिट रखना है, बाकी सारे डिजिट को एलिमिनेट कर देना है, फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट, जो यूनिट डिजिट के ऊपर अगर कोई पावर उसने दे रखा है तो आपने उस पावर को किससे डिवाइड करना है, फोर से डिवाइड करना है। और उसके बाद जो वो पावर है उसे रिप्लेस, जैसे ये 95 है ना, 95 को फोर से डिवाइड करके उसे रिप्लेस किससे कर देना है, जो रिमाइंडर होगा उससे रिप्लेस कर देना है। देखो 95 को मैंने फोर से डिवाइड करा तो रिमाइंडर कितना आया, थ्री। तो मैंने क्या करा, थ्री तो रख लिया बेस नंबर, और इस नंबर को जो रिमाइंडर बचा उससे मैंने रिप्लेस कर दिया थ्री। तो थ्री की पावर थ्री कितना हो गया, ट्वेंटी सेवन। तो यूनिट डिजिट क्या हुआ, सेवन हुआ। क्लियर? अच्छा ठीक है, इतनी बात तो क्लियर हो गई। अच्छा मान लेते हैं, ठीक है, मान लेते हैं कुछ ऐसा केस बन जाता है आपके पास। कैसा केस? अभी तक मैंने क्या बताया आपको, अगर मैं ऐसा बताऊं x y का अगर फॉर्म है तो आपने क्या करना है, आपने y डिवाइड बाय फोर करके जो रिमाइंडर आएगा, मान लो रिमाइंडर आया r, तो आपने इस क्वेश्चन को क्या लिख देना है, x की पावर r पे लिख देना है। क्लियर? मान लो कभी केस ऐसा आ जाता है, मान लो मैं एक एग्जांपल देता हूं आप लोगों को, ठीक है। केस ऐसा है, एट की पावर सिक्सटी फोर का यूनिट डिजिट निकालो, एट की पावर सिक्सटी फोर का यूनिट डिजिट निकालना है। अब मैं क्या करूंगा, देखो आपको पता है आप लोगों ने क्या करना है, जो मैंने बोला है आप लोगों ने वैसे ही करना है। आप लोगों ने बोलना है सिक्सटी फोर को डिवाइड करना है फोर से, क्यों? क्योंकि फोर तो क्या है, यूनिवर्सल साइक्लिसिटी है। आपने फोर से डिवाइड करा तो आपने बोला फोर सिक्सटीन जा sixty four, this will cancel out, remainder क्या आ गया, जीरो आ गया। क्लियर? अब क्या करूंगा, अगर आपका रिमाइंडर जीरो आता है जब भी, तो उस केस पे आप लोगों ने क्या करना है, उस केस पे आप लोगों ने रिमाइंडर जीरो ना लिख के हमेशा क्या लिखना है, फोर लिखना है, जो कि उसकी साइक्लिसिटी है। क्लियर? तो बस इतना याद रखना है। तो एट की पावर फोर कितना होता है, एट की पावर फोर को आप ऐसे लिख सकते हो, देखो eight into eight into eight into eight, ठीक है, मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं होगी सारी। देखो एट एट जा कितना होता है सिक्सटी फोर, एट एट जा कितना होता है सिक्सटी फोर। क्लियर? क्योंकि क्वेश्चन क्या है, यूनिट डिजिट का है, तो जैसे ही टेन डिजिट आता है एलिमिनेटेड। अब बच क्या गया फोर फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, तो यूनिट डिजिट क्या आ गया मेरे पास सिक्स। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में एट की पावर सिक्सटी फोर का यूनिट डिजिट क्या होगा, यूनिट डिजिट होगा सिक्स। क्लियर? तो हम लोगों ने क्या सीखा है, बस हम लोगों ने यही याद रखना है कि पावर जो भी है, नंबर की जो भी पावर है उसे डिवाइड बाय फोर करना है। अब उसके बाद हम लोगों ने क्या चेक करना है, उसका रिमाइंडर चेक करना है।
क्लियर? अगर रिमाइंडर नॉन जीरो है, मतलब जीरो नहीं है, तो हमने उस पावर को रिप्लेस कर देना है रिमाइंडर से। ठीक है, जैसे इस केस में किया, पावर को रिप्लेस कर दिया रिमाइंडर से in case of non zero. ठीक है, मान लेते हैं कि अगर रिमाइंडर जीरो हो जाता है, ठीक है, अगर रिमाइंडर जीरो हो जाता है तो हमने क्या करना है, पावर को रिप्लेस करना है फोर से। ठीक है, नॉन जीरो के केस में तो मैंने बता दिया, जीरो के केस में क्या करना है, जीरो के केस में रिप्लेस कर देना है फोर से। तो सेम क्वेश्चन ऐसे रिड्यूस होगा। क्लियर? होपफुली आपको कंसेप्ट तो क्लियर हो ही गया होगा। ठीक है, चलो इससे रिलेटेड दो चार क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर हम नेक्स्ट देखेंगे। ओके, देखो, ठीक है, find the unit digit in the following case. देखो ये केस दिया है, इस केस में मुझे क्या निकालना है, यूनिट डिजिट निकालना है। तो यूनिट डिजिट निकालना है तो सबसे पहले क्या है, बाकी सारे डिजिट को एलिमिनेट कर दो। क्लियर? तो क्वेश्चन किस पे रिड्यूस हो गया, फोर की पावर 102 प्लस फोर की पावर 103। क्लियर? इस पे रिप्लेस हो गया। अच्छा, नेक्स्ट क्या केस क्या होगा, 102 को डिवाइड करो 4 से, और इस केस में 103 को डिवाइड करो 4 से, फोर टू जा एट, टू टू, फोर फाइव जा ट्वेंटी टू, फोर टू जा एट, टू थ्री, फोर फाइव जा ट्वेंटी और थ्री। ठीक है, वैसे एक और बात बताऊं, फोर की डिविजिबिलिटी रूल ये कहती है कि मुझे सिर्फ लास्ट के दो नंबर को डिवाइड करने की जरूरत है। तो यहाँ देखते ही आप लोगों को पता, अभी डिविजिबिलिटी टेस्ट हमने नहीं करा, वरना तो आपको सीधा ही देख के ही पता है रिमाइंडर टू और थ्री है। ठीक है, वो डिविजिबिलिटी टेस्ट के बाद मैं बताता हूँ। डिविजिबिलिटी टेस्ट फोर का, फोर का डिविजिबिलिटी टेस्ट ये कहता है कि पूरे नंबर को डिवाइड करूं या खाली लास्ट दो नंबर को डिवाइड करूं, उस पे मुझे रिमाइंडर मिल जाता है। ठीक है, वो बाद में देखेंगे, अभी अभी इन क्वेश्चंस पे ही ध्यान रखते हैं। क्लियर? अभी आप डिवाइड ही करके करो। ठीक है, ठीक है, तो ये क्या हो गया देखो आपके पास, यार ये कैमरा ने जान ले ली। ठीक है, तो ये क्या हो गया आपके पास, फोर की पावर, ठीक है, आपने रिमाइंडर से रिप्लेस कर दिया टू प्लस फोर की पावर थ्री, रिमाइंडर से रिप्लेस कर दिया। फोर की पावर टू कितने होती है सिक्सटीन, फोर की पावर थ्री कितना होता है सिक्सटी फोर, दोनों को ऐड कर दिया, ये कितना आ गया एट्टी, तो यूनिट डिजिट क्या आ गया इसका जीरो। क्लियर, यूनिट डिजिट क्या आ गया इसका जीरो। क्लियर, कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन बड़ा ही लंबा सा दे रखा है, बट आप लोगों ने क्या है, आप लोगों ने इन्हें एलिमिनेट करा, इसे भी एलिमिनेट कर दिया। ठीक है, तो ये किस पे रिड्यूस हो गया, फोर की पावर वन सेवन नाइन थ्री, अब यहाँ पे इंटू का साइन है, और फाइव की पावर थ्री वन सेवन। ठीक है, अच्छा वन सेवन नाइन थ्री को फोर से डिवाइड करने में रिमाइंडर क्या आता है, रिमाइंडर आप लोगों का आएगा वन। क्लियर, मैंने सिर्फ लास्ट के दो डिजिट लिए, ठीक है, नाइन्टी थ्री मुझे पता है नाइन्टी टू आता है फोर के टेबल में, फोर कितने जा होता है नाइन्टी टू, फोर ट्वेंटी थ्री जा। ठीक है, तो मुझे पता है वन रिमाइंडर आने वाला है। सिमिलरली यहाँ क्या आने वाला है फाइव, आप लोग चेक कर लेना। ठीक है, वैसे डिविजिबिलिटी टेस्ट जब पढ़ा दूँगा तो आप कर ले, खुद ही करने लग जाओगे ऐसे। ये यहाँ क्या, यहाँ क्या रिमाइंडर आ जाएगा वन। क्लियर, दोनों को मल्टीप्लाई करो, फोर इंटू फाइव ट्वेंटी, तो आपका यूनिट प्लेस का नंबर क्या आ गया जीरो। क्लियर, क्लियर। ये फोर का डिविजिबिलिटी टेस्ट होता है कि फोर के डिविजिबिलिटी रिमाइंडर निकालने के लिए सिर्फ आपने लास्ट दो डिजिट ही देखने की जरूरत है। सेवनटीन देखा मैंने, मुझे पता है फोर फोर जा सिक्सटीन होता है, तो रिमाइंडर खाली क्या आएगा वन ही आएगा। मैंने देखा नाइन्टी थ्री, मुझे पता है फोर के टेबल में नाइन्टी टू आता है, ठीक है, तो मुझे पता था रिमाइंडर वन आएगा, तो फाइव फोर ट्वेंटी कर दिया मैंने। क्लियर, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ओके, देखो question is find the unit digit. अब देखो बड़ा लंबा क्वेश्चन लिखा है, बट आपको पता है यूनिट डिजिट के लिए क्या चाहिए आपको, सिर्फ आपको सिर्फ यूनिट डिजिट के लिए सिर्फ यूनिट डिजिट ही चाहिए, मतलब आप लोग सारे को एलिमिनेट कर दो।
ठीक है, तो आपके पास क्या बच गया, आपके पास बच गया two into nine into one into nine. ठीक है, नाइन नाइन जा एटी वन, तो आपके पास बच गया टू इंटू एटी वन। आप एट को भी एलिमिनेट कर सकते हो, ये भी टेन डिजिट का है, तो two into one is two, तो इस केस में यूनिट डिजिट क्या आएगा, टू आएगा। क्लियर। सिमिलरली ये वाला क्वेश्चन देखो क्या लिखा है बी पार्ट में, ट्वेंटी थ्री की पावर ट्वेंटी थ्री की पावर ट्वेंटी थ्री। क्लियर। अब देखो इस, इस क्वेश्चन पे आपका ये वाला नंबर क्या है, ये वाला नंबर आपका बेस है, बाकी ये दो पावर है, तो ऑब्वियस सी बात है कंसेप्ट क्या बोलता है, पावर को डिवाइड कर दो फोर से, तो और सबसे पहले तो सारे बेस का टेंथ डिजिट हटा दो, मतलब आपने टू को एलिमिनेट करना है। क्वेश्चन को रिड्यूस फॉर्म में लिखोगे थ्री की पावर ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी थ्री। उसके बाद कंसेप्ट क्या बोलता है, उसके बाद कंसेप्ट ये बोलता है कि जितने पावर्स को डिवाइड बाय फोर करके जो रिमाइंडर बचा वो लिखो। तो आपने बोला थ्री, ट्वेंटी थ्री को फोर से डिवाइड करा रिमाइंडर आया थ्री, ट्वेंटी थ्री को फोर से डिवाइड करा रिमाइंडर आया थ्री। क्लियर। इस, इस पे रिड्यूस हो गया क्वेश्चन। इसके आगे अगर देखूं तो क्या होगा, ये थ्री हो गया ये, अच्छा थ्री की पावर थ्री कितनी होती है, इसे मैं क्या लिख सकता हूं, थ्री की power three is twenty seven. Clear. फिर से ट्वेंटी सेवन आ गया। अब ट्वेंटी सेवन है तो फिर से मैं इसे फोर से डिवाइड कर सकता हूं। ट्वेंटी सेवन को फोर से डिवाइड करूंगा तो रिमाइंडर कितना आएगा मेरे पास, रिमाइंडर आएगा आपके पास थ्री। ट्वेंटी सेवन को फोर से डिवाइड करने में रिमाइंडर आया थ्री, तो थ्री की पावर थ्री कितनी हुई, थ्री की पावर हुई थ्री ट्वेंटी सेवन। ठीक है, तो आपसे पूछा गया था क्या कि यूनिट डिजिट का नंबर क्या होगा, यूनिट डिजिट का नंबर होगा आपका सेवन। क्लियर। चलो एक क्वेश्चन सी यहां पर डाल के लिख लो आप लोग। अगर क्वेश्चन ऐसा आता है सेवन वन थ्री की power eighty into six one two की पावर सिक्सटी फोर। क्लियर। मान लो ऐसा क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले आप लोग क्या करोगे, आप लोग सारे क्वेश्चन के यूनिट प्लेस ही रखोगे बेस पे। तो ये हो गया थ्री की पावर एट्टी, इंटू टू की पावर सिक्सटी फोर। अब 80 को डिवाइड करोगे जब 4 से तो आपको पता है रिमाइंडर क्या आने वाला है, 0 आने वाला है इस केस में। 64 को जब डिवाइड करोगे तब भी आपको पता है रिमाइंडर क्या आने वाला है इस केस में, इस केस में भी रिमाइंडर 0 आने वाला है। तो आप लोगों को पता है जब रिमाइंडर 0 आ जाता है तो आप क्या करते हो, उसे आप लिख देते हो 3 की पावर 4 इंटू 2 की पावर 4। क्लियर? 3 की पावर 4 कितना होता है आपके पास, 81 इंटू 2 की पावर 4 कितना होता है, 16। क्लियर? ऑब्वियस सी बात है आपको टेंथ प्लेस की जरूरत नहीं है, टेंथ प्लेस को हटा दो। क्वेश्चन क्या बन गया, 1 इंटू सिक्स, तो आंसर क्या है आपके पास, 6। तो इसका यूनिट प्लेस क्या होगा, 6। क्लियर? इतनी बात क्लियर हो गई होगी होपफुली आप लोगों को, ठीक है। अच्छा, जो लास्ट 2 डिजिट का मतलब टेंथ डिजिट वाला हम नेक्स्ट लेक्चर में ही डिस्कस करेंगे, ठीक है, क्योंकि हाफ एन आवर का तो ये लेक्चर हो ही गया, ठीक है। होपफुली आपको यूनिट डिजिट के कंसेप्ट सब क्लियर हो गए होंगे। कुछ नहीं करना है, पावर वाले क्वेश्चन ही आने हैं आप लोगों के, ठीक है। नंबर वाले आए तो बहुत ही आसान है, इस फॉर्म में आए तो, अगर पावर वाले फॉर्म में आते हैं तो डिवाइड बाय 4 कर देना है। क्यों कोई साइक्लिसिटी याद नहीं रखनी, क्यों? क्योंकि हर नंबर की साइक्लिसिटी 4 तो होती ही है। अगर 4 से डिवाइड करने में पावर को अगर रिमाइंडर 0 आता है तो पावर को हटा के वहां पर 4 लिख देना है। अगर रिमाइंडर 0 नहीं आता है तो जो रिमाइंडर है उसे एज इट इज रख देना है और आगे सॉल्व कर लेना है। सॉल्व करते वक्त ये बात ध्यान रखनी है कि जैसे ही आप टेंथ डिजिट पे आ जाते हो तो टेंथ डिजिट को हटा दो। जैसे यहाँ पे 81 इंटू सिक्सटीन करता ना, तो ये मल्टीप्लाई क्यों करूँ जब मुझे पता है कि 10 डिजिट से कोई मतलब ही नहीं है, मैं तो 1 इंटू सिक्स करके ही लिखूंगा आंसर 6, ठीक है। ओके, अगर आपको लेक्चर पसंद आया है तो लाइक पक्का कीजिए, कमेंट पक्का कीजिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा लेक्चर को शेयर कीजिए और प्रैक्टिस करते रहिए। Okay, thank you.